हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आज में डिस्कस करेंगे हम कॉलेज एग्जाम फॉर्म के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में हम एग्जाम फॉर्म यानी कि परीक्षा फॉर्म के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जब दोस्तों आप ऑनलाइन अपना परीक्षा फॉर्म भरते हैं, आप अपना एग्जाम फॉर्म भर देते हैं, चाहे आप B A B com B S C का भर रहे हैं, चाहे दोस्तों आप M A M com M S C का भर रहे हैं, यानी कि किसी कॉलेज का कोई भी एग्जाम हो, कोई भी परीक्षा हो, उसको परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन भरने के बाद में दोस्तों हमको क्या करना होता है। बहुत सारे स्टूडेंट के मन में क्वेश्चंस रहता है कि हमने एग्जाम फॉर्म तो भर दिया है, अब दोस्तों परीक्षा फॉर्म भरने के बाद में हमको क्या करना है। तो दोस्तों मैं आपको फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा देखना है, तभी आपको अच्छे समझ में आ पाएगा। और दोस्तों जो भी चैनल पहली बार विजिट करें, रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लेना ऐसी जानकारी पाने के लिए। ओके, तो देखिए दोस्तों, अब हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं और मैं जो भी बोलूँ उसको ध्यान से सुनना है। जब दोस्तों आप अपना एग्जाम फॉर्म अप्लाई कर देते हैं, जी हाँ दोस्तों, जब आप दोस्तों अपना ऑनलाइन एग्जाम फॉर्म अप्लाई कर देते हैं तो दोस्तों एग्जाम फॉर्म यानी कि परीक्षा फॉर्म भरने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, जो आपने परीक्षा फॉर्म भरा है उसका सबसे पहले तो प्रिंट आउट निकाल लेना है। क्या निकाल लेना है दोस्तों, आपको उसका सबसे पहले प्रिंट आउट निकाल लेना है। ओके, अब दोस्तों आपने प्रिंट आउट निकाल लिया। प्रिंट आउट निकालने के बाद में आपको क्या करना होता है, प्रिंट आउट निकालने के बाद में उसका उसके साथ में आपको सभी डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं। जी हाँ दोस्तों, उसके साथ में कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट भी आपको सबमिट करने होते हैं। जैसे कि अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट, ध्यान से सुनना, अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो दोस्तों आपको अपने एग्जाम फॉर्म के साथ में क्या-क्या डॉक्यूमेंट ले जाने हैं अपने कॉलेज में जमा करने के। एक तो आपने इसका जो प्रिंट आउट ले जाना है, जो भी आपने फॉर्म अप्लाई किया है उसका प्रिंट आउट ले जाना है। इसके साथ में और डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, जैसा कि अपने साथ में फ़ोटो ले जाना है, एक दो फ़ोटो ले जाइए। ओके, इसके साथ में अपनी टेंथ क्लास की मार्कशीट और ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट की फोटोकॉपी और साथ ही ओरिजिनल ले जाना है। ओके, अपनी टीसी साथ में ले जाइए और माइग्रेशन साथ में, वैसे तो आपका सबमिट हो गया होगा लेकिन आपको टीसी माइग्रेशन की आपके पास में फोटोकॉपी होगी वो ले जाइए। इसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, अपना कास्ट सर्टिफिकेट ले जाना है और साथ ही आपको अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट ले जाना है, यानी कि मूल निवासी प्रमाण पत्र आपको ले जाना है। यही डॉक्यूमेंट होते हैं जो आपको ले जाना है। अगर आपके पास में कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट होते हैं वो भी आप अपने साथ में ले जा सकते हैं। ओके, तो ये चीज़ें आपको अपने साथ में ले जानी और कॉलेज में जा कर के आपको सबमिट कर देना है। अगर आप सोचते हैं कि हमने एग्जाम फॉर्म भर दिया और एग्जाम फॉर्म भरने के बाद अब हमको कुछ नहीं करना है, तो दोस्तों आपकी गलत फहमी है। अगर आप एग्जाम फॉर्म भरने के बाद में इस एग्जाम फॉर्म के साथ में डॉक्यूमेंट लगाकर आप अपने कॉलेज में सबमिट नहीं करोगे तो आपका जो है रिजेक्ट हो जाएगा और, और आप एग्जाम में नहीं बैठ पाएंगे, यानी कि आप अपना एग्जाम नहीं दे पाएंगे। ओके, अब दोस्तों फर्स्ट ईयर का मैंने बता दिया है। अगर हम सेकंड ईयर या थर्ड ईयर की बात करें तो ये जो डॉक्यूमेंट मैंने बताए थे वही सारे डॉक्यूमेंट ले जाने हैं। बस सेकंड ईयर के स्टूडेंट को फर्स्ट ईयर की मार्कशीट की फोटोकॉपी ले जानी होती है और थर्ड ईयर के स्टूडेंट को फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों की मार्कशीट की फोटोकॉपी ले जानी होती है। और जो मैंने आपको पहले डॉक्यूमेंट बता चुका हूँ वो सारे ले जानी है, जैसा कि टेंथ ट्वेल्थ टेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट की फोटो कॉपी आपको ले जानी। ओके, तो यही डॉक्यूमेंट होती हैं, यही चीज़ें होती हैं, आपको समझ में आ गई हुई डॉक्यूमेंट कौन कौन सबमिट करने ये भी आपको पता चल गया है। और दोस्तों आपको एग्जाम फॉर्म भरने के बाद में क्या करना है ये भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई है। ओके, तो अगर आपको अब भी कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट करें, साथ ही इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, जो भी आपके डाउट इंस्टाग्राम पर मैसेज द्वारा पूछ सकते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना। ओके, तो दोस्तों वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त, मिलते हैं इस वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।